स्टूडेंट्स क्लास सेवन की साइंस टेक्स्ट बुक में चैप्टर नंबर थ्री है फाइबर टू फैब्रिक इसमें हम uh, कुछ फाइबर्स के बारे में पढ़ेंगे। उससे पहले हम आपको बता देते हैं टाइप्स ऑफ़ fibres fibres जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं। जैसे natural fibre and synthetic fibre. Natural fibres way fibres होते हैं जो हमको नेचर से प्राप्त होते हैं। नेचुरल फाइबर भी दो प्रकार के होते हैं। और जैसे प्लांट फाइबर्स जो हमको प्लांट से मिलते हैं, जैसे कॉटन एंड जूट। और एनिमल फाइबर्स जो हैं वो हमको एनिमल से प्राप्त होंगे। इसके एग्जाम्पल्स है वूल यानी कि ऊन, सिल्क यानी कि रेशम। सिंथेटिक fibres वे फाइबर होते हैं जिनको कि these are the man made fibres. इनको इंसान डिफरेंट प्रोसेस के द्वारा बनाता है, जैसे कि रेयॉन, नाइलॉन। बेसिकली इस चैप्टर में हमने एनिमल्स फाइबर के बारे में पढ़ना है। एनिमल फाइबर्स यानी कि वूल और सिल्क। चैप्टर के इस पार्ट में हम वूल के बारे में पढ़ेंगे, यानी कि ऊन के बारे में पढ़ेंगे, जबकि सिल्क के बारे में हम अगले पार्ट में पढ़ेंगे। वूल क्या होता है? What is the wool? Wool is a an animal fibre. Wool एक ऐसे फाइबर्स हैं जो हमको एनिमल से प्राप्त होते हैं। कौन कौन से एनिमल्स हमको वूल देते हैं? जैसे sheep, जैसे भेड़, जैसे angora goat, ये angora goat है यहाँ पर, ये एल्पाका। तो these are the wool giving animals. ये जो हैं इनकी बॉडी में आप देख रहे होंगे कई सारे जो वूल बहुत ज़्यादा है इसमें। हेयर्स जो है, वूल जो होती है, ये जो wool गिविंग जो एनिमल्स होते हैं इनके हेयर्स से बनती है। तो वूल जो है एक प्रकार का क्या है, ये एनिमल फाइबर है। एक क्वेश्चन आता है कि how does wool keep body warm. जो वूल होती है, ऊन जो होती है वो बॉडी को गर्म कैसे रख पाती है? तो जो wools woollen fibre trap a lot of air. जो वूलन फाइबर्स होते हैं उनके बीच में बहुत जगह होती है और वहां पर क्या होती है, एयर होती है। Air is a poor conductor of heat. Air जो है हीट का पुअर कंडक्टर है। It means that it does not allow pass of heat, यानी कि ये जो पुअर कंडक्टर जो है वो क्या करते हैं, हीट को पास नहीं होने देते हैं। तो एयर जो है वो हीट का पुअर कंडक्टर है and it does not allow the transfer of heat towards outside and keeps body warmer. यानी कि जो एयर होती है वो पुअर कंडक्टर होती है, यानी कि वो हीट के ट्रांसफ़र को अलाउ नहीं करती है। तो इस वजह से जो हमारी जो बॉडी की जो हीट है वो जो है बाहर नहीं जा पाती है। क्यों? क्योंकि बीच बीच में जो है जो वुलन fibres के बीच में जो एयर है वो हीट के ट्रांसफ़र को अलाउ नहीं करती। और तो इसी वजह से जो हमारी जो बॉडी होती है वो गर्म रहती है। अब हम समझते हैं कि जो वूलन fibres की प्रोसेसिंग कैसे होती है, यानी कि जो वूलन गिविंग एनिमल्स जो हैं उनसे किस प्रकार से जो वूल है वो तैयार की जाती है। इसके यहाँ पर हमने कुछ स्टेप्स जिसे कहना चाहिए लिख रखे हैं, जैसे shearing, scouring, sorting, cleaning of burrs, dyeing and rolling. These are the steps involved in the processing of the wool. यहाँ पर हम जिसे कहना चाहिए, यहाँ पर हमने कुछ बुक्स के कुछ पिक्चर्स भी लिख रखे हैं, जहाँ पे शेयरिंग दिखाया हुआ है, स्कोरिंग है, scouring by machine and rolling into yarn. These are the pictures from the text book. और अब हम जो है इनके बारे में बारी बारी से पढ़ेंगे। सबसे पहले जो है shearing. What is the shearing? जैसा कि हम आ, हमने देख हम देखते हैं कि जो हमको वूल जो मिलती है वो जो wool giving animals जो होते हैं उनके फ्लीस से मिलती है। फ्लीस यानी कि जो wool giving animals होते हैं उनको हेयर्स होते हैं उनसे जो है हम वूल को बनाते हैं, ऊन को हम उससे बनाते हैं। तो what is the shearing? Removal of removal of removal of fleece from the body of sheep is known as shearing. यानी कि uh, जो sheep जो भेड़ है या wool गिविंग जो एनिमल्स हैं उनकी बॉडी से जो फ्लीस है यानी हेयर्स जो हैं उनको अलग करने का जो प्रोसेस है उसको हम क्या बोलते हैं, शेयरिंग कहते हैं। और ये जो शेयरिंग होती है ये जैसे शेयरिंग बिल्कुल उसी तरीके से जैसे जो बार बार जैसे हमारे बाल काटते हैं उसी तरीके से प्रोसेस जो है शेयरिंग का भी होता है। और यहाँ पे देख रहे हैं कि हम जो sheep है, sheep की बॉडी से फ्लीस को रिमूव किया जा रहा है, मशीन की सहायता से किया जा रहा है। तो शेयरिंग क्या है? Shearing is the removal of removal of fleece from the body of sheep. What is the scouring? Scouring क्या होता है? uh, जैसा कि अभी हमने पीछे देखा कि जो wool giving animals होते हैं, जो sheep जो है उसके बॉडी से फ्लीस को अलग करने का जो प्रोसेस है उसको हम बोलते हैं शेयरिंग। शेयरिंग के पश्चात जो फ्लीस मिलती है उसमें काफ़ी सारी डर्ट होती है, डस्ट होती है, ग्रीस होती है। आ, तो ये ये डर्ट, डस्ट और ग्रीस को फ्लीस से अलग करने का जो प्रोसेस है उसको स्कॉरिंग कहा जाता है। Cleaning and washing of the fleece and removal of dirt, dust and grease from the fleece is known as scouring. यानी कि स्कॉरिंग वो प्रोसेस है जिस जिसमें कि हम जो फ्लीस जो हमको एनिमल से प्राप्त हुआ है उसको हम साफ करते हैं और धोते हैं और साफ करते हैं, जिससे कि उसको फर्दर प्रोसेस में काम में लाया जा सके।
Now sorting sorting is the next step. Sorting क्या है? Uh, जो फ्लीस जो हमको प्राप्त होता है इसमें अलग अलग प्रकार के क्या होते हैं, हेयर्स होते हैं। तो what is the sorting? Sorting is the separation of hairs of different textures, यानी कि जो अलग अलग प्रकार के जो हेयर्स होते हैं उनको अलग अलग ग्रुप्स में बांट देना, अलग अलग कर देना क्या कहलाता है, सॉर्टिंग कहलाता है। Now cleaning of burrs, what is the, what are the burrs? Burrs क्या होते हैं? आ, जो, आ, जो हेयर्स होते हैं उसमें जो फ्लफी fibres हो जाते हैं, जो छोटे छोटे fibres के जो छोटे छोटे गोले बन जाते हैं, आ, तो वो क्या करते हैं कि जो wool होता है उसका क्वालिटी को आ, घटा देते हैं। तो इसमें क्या किया जाता है कि जो बर्स होते हैं उनको हम अलग करते हैं, जिससे कि जो अच्छी जो क्वालिटी का जो ऊल जो है हमको प्राप्त हो सके। यहाँ इस पिक्चर में देख रहे होंगे कि हम यहाँ पर जो हैंड से या कॉम्ब से जो हेयर से जो ब्लर्स और जो डिफरेंट तरीके के जो मटेरियल्स वगैरह जो होते हैं उनको यहाँ पर अलग किया जा रहा है। Now next है डाइंग। डाइंग डाइंग जो हमें जो फ्लीस जो मिलता है जो सीप से, वो मोस्टली वाइट, ब्राउन और ब्लैक इसी कलर्स का मिलता है। लेकिन जो ऊल होती है उसको हम वेरियस कलर में जिसे कहना चाहिए डाई कर देते हैं, यानी कि रंग देते हैं। तो डाइंग में क्या होता है, it is the colouring of wool in various colours. जो ऊन को अलग अलग रंगों में रंग देना, उनको कलर करना क्या कहलाता है, डाइंग कहलाता है। रोलिंग, रोलिंग जो है, rolling is the last step of the processing of wool. Rolling जो है वो वूलन प्रोसेस का जो है वो लास्ट स्टेप है। इस प्रोसेस में क्या करते हैं कि जो वूलन fibre जो है उसको स्ट्रेट किया जाता है और यार्न के रूप में कन्वर्ट किया जाता है। वूलन देखिए यहाँ पे इस प्रकार से यहाँ पे वूलन की कई सारे आ, गोले बना के दिखाए गए हैं, जबकि इस वाले पिक्चर्स में जो ऊल से क्या बन रहा है, क्लॉथ बन रहा है। तो इस तरीके से हमने इस चैप्टर में हमने इस पार्ट में हमने देखा कि जो ऊल का प्रोसेसिंग कैसे होता है, किस प्रकार से हमको sheep से हमको फ्लीस प्राप्त होता है, फ्लीस को हम किस प्रकार से हम स्कॉर करते हैं, क्लीन करते हैं और फिर जो है उसको डाई किया जाता है, उस कैसे उसमें से बर्ड्स निकाले जाते हैं और फिर उसको यार्न बना करके और डिफरेंट फैब्रिक बनाने में उसका उपयोग होता है।